हाय एवरीवन, तो सबसे पहले जब भी किसी एग्जाम की बात होती है तो उसकी Eligibility criteria जान लेना बहुत जरूरी है, क्योंकि होता क्या है बताता हूँ। कुछ बच्चे Board की तरफ बिल्कुल ध्यान ही नहीं देते, Board exam की तरफ ध्यान न देने का नतीजा होता है पता चला स्कूल में फेल हो गए, NEET की तैयारी कर रहे हैं। ऐसा होता नहीं है, बहुत रेयरली ऐसा होता है। लेकिन प्रॉब्लम पता है क्या होती है, जो बच्चे NEET की प्रिपरेशन कर रहे हैं नो डाउट उनका स्कूल प्रिपरेशन बहुत अच्छे से हो जाता है, तो डरना मत है ना, क्योंकि तुम फिजिक्स केमिस्ट्री और बायोलॉजी जो पढ़ रहे हो NEET के एंट्रेंस एग्जाम के लिए, जो तुम किसी कोचिंग में अपने स्कूल में किसी भैया दीदी किसी से भी पढ़ रहे हो, मेरे यूट्यूब फ्री बैच पे पढ़ रहे हो, मेरे यूट्यूब फ्री बैच चल रहा है पता है ना, उसकी तीन चार क्लासेस हो चुकी हैं, तो उसे अटेंड कर सकते हो तुम फ्री ऑफ कॉस्ट है कंप्लीटली। I think अभी यूट्यूब पर सिर्फ मैंने ही स्टार्ट किया हुआ है, और भी कुछ टीचर्स हैं जिन भाई अच्छे अच्छे जिन्होंने कर रखा है, तो कंप्लीटली फ्री है ना वो। तुम्हारी डीपीपीज भी स्टार्ट कर रहा हूँ मैं, डीपीपीज मॉड्यूल कोटा की एकदम है ना, कोटा की जो रिफाइंड डीपीपीज और मॉड्यूल्स हैं वो मैं स्टार्ट कर रहा हूँ फ्रॉम नाइन्थ ऑफ जून, ठीक है। वो भी तुम्हें लिंक सब यहाँ मिलेगा, मेरा ये टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना। और यार देखो लाइक कर दिया करो यार, वीडियो तुम्हारे लिए इतना कर रहा हूँ मैं, लाइक सब्सक्राइब करो, ठीक है। चलो, तो कोई भी ये चीज जानने से पहले समझ लो कि पीसीबी में तुम कर भी लोगे, चलो सारी बात छोड़ो, पहले Eligibility criteria जान लेते हैं, क्या पता तुम एलिजिबल ना हो, ठीक है। तो सबसे पहला एज की बात करेंगे, है ना। सबसे पहली बात क्या करेंगे हम, एज की। तो रियलिटी में कोई अपर Age limit रखी नहीं है एनटीए ने, एनटीए ने कोई अपर Age limit नहीं रखी, सबसे तगड़ी बात यह है, लोअर एज रखी है। जबकि तुमने सुना होगा ज्यादातर एग्जाम में क्या होता है कि 26 साल तक दे सकते हो, इसके बाद नहीं दोगे। एनटीए ने उल्टा किया, एनटीए ने कहा 17 साल के हो जाओ उससे पहले नहीं दोगे, और कितने ही बड़े हो जाओ, कितने ही बड़े हो जाओ, है ना, तब तक दे सकते हो। तो 17 साल मिनिमम मतलब कि भैया फॉर एग्जांपल अगर मैं 2024 वाले बच्चों की बात करूं तो अगर उनकी एज 31 दिसंबर 2007 इनका बर्थडे या तो इस डेट पे इससे पहले, तो तुम लोग एलिजिबल हो। सेम अगर तुम 2025 वालों की बात करोगे तो उनका बर्थडे 31 दिसंबर 2008 से पहले पहले होना चाहिए, या फिर इस डेट को, या फिर इससे पहले पहले, ओ सॉरी, हाँ सही है, समझ गए वाली बात, पॉइंट समझ में आया। तो 17 साल तुम्हारी अटेम्प्ट कितने ही दे सकते हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, है ना। अब बात करते हैं सिलेबस की। सिलेबस तुम्हारा वही फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी तुम्हारी क्लास इलेवन ट्वेल्थ की है ना, लेकिन साथ में तुम्हें एक इंग्लिश सब्जेक्ट लेना ही होता है और साथ में तुम्हारा एक सब्जेक्ट, टोटल पांच सब्जेक्ट होते हैं ना। किसी भी सब्जेक्ट में तुम फेल नहीं होने चाहिए, यही गड़बड़ होती है NEET की तैयारी में। ये तीनों तो तैयार हो जाते हैं बट पंगा फंसता है यहाँ, ठीक है। तो बच्चे इनमें फेल हो जाते हैं, बड़ी गड़बड़ होती है सीरियसली। इसका एक छोटा सा एग्जाम्पल भी, मेरा एक दोस्त था, हम लोग जो कॉलेज में थे ना, तो हमारे एक्सटर्नल सब्जेक्ट होते थे, तो उसके पास था ईवीएस, इन्वायरमेंटल साइंस। फिजिक्स में इन्वायरमेंटल साइंस ले लिया उसने, फेल हो गया इन्वायरमेंटल साइंस में। फिजिक्स के मैकेनिक्स का, का इनमें फेल नहीं हुआ, का ईवीएस में फेल हो गया। तो ये गड़बड़ होती है, तो इनमें फेल मत हो जाना भैया, वरना फिर भी तुम NEET का एग्जाम नहीं दे पाओगे, तो भी एलिजिबल नहीं हो। अब एक तो ये Eligibility criteria, एक और साथ में क्राइटेरिया क्या है, तुम्हारी पीसीएम में मिला के तीनों की मिला के परसेंटेज भी कुछ होनी चाहिए। जनरल वालों की 50%, ओबीएससी, ओबीसी, एससी, एसटी वालों की 40% और पीडब्ल्यूडी वालों की 45%, ये होना जरूरी है। अगर तुम्हारी पीसीएम में let's say physics में तुम्हारे सिर्फ 34 नंबर है, तो भी चलेगा, अगर इन दोनों के मिला के, मतलब इन तीनों के मिला के फिफ्टी परसेंट आ गया अगर तुम जनरल में हो तो, ये ध्यान रखना। ये वाला पॉइंट आई होप क्लियर हो गया होगा सिलेबस भी। और इसी वीडियो में एक एक्स्ट्रा चीज और बता देता हूँ यार, एनटीए की तरफ से अभी तक कोई भी ऑफिशियल अपडेट नहीं आई है, तो एनसीईआरटी चेंज नहीं चेंज कुछ मत सोचो, तुम्हें तो सिलेबस पूरा पढ़ना ही है। हाँ कोई चेंज नहीं है एनसीईआरटी में, वो सीबीएसई वालों के लिए, तो उसकी टेंशन मत लो। If you are preparing for NEET कोई चेंज नहीं, तो फालतू की इधर उधर की टेंशन लेने की जरूरत नहीं, इसके लिए अलग से वीडियो देखोगे फालतू, मैंने यही बता दिया, ठीक। चलो अब एफएक्यूज कुछ बच्चे पूछते हैं, ये मैंने खाली जगह क्यों भेजी छोड़ी है, तुम में से बहुत सारे बच्चे भी कुछ अपना कोई क्वेश्चन पूछना चाहते होंगे Eligibility criteria से रिलेटेड, कुछ भी पूछना चाहते होंगे, तो ये दो जगह तुम्हारे लिए छोड़ी मैंने, कमेंट सेक्शन में बता देना कि सर ये वाला क्वेश्चन और आंसर कर दो, मैं रिसर्च करके बता दूंगा। तो पहला है sir what if we fail in board, are we still eligible? No, you are not eligible. अगर तुम बोर्ड में किसी एक भी सब्जेक्ट में फेल हो then you are not eligible. ध्यान रखना, तो अगर तुम्हारे जो टॉप फाइव मेन जो फाइव सब्जेक्ट्स हैं उनमें से किसी एक में ही फेल हो, sir I was in non attending, कोई प्रॉब्लम तो नहीं? अब डिपेंड करता है नॉन अटेंडिंग का मतलब क्या है। जो तुमने सुना होगा ना आजकल डमी स्कूल जो बोले जाते हैं, जो भी है ना, यानी स्कूल में भर एडमिशन हो जाता है, वो गलत है वैसे, और बच्चे सिर्फ पढ़ते रहते हैं साइड में ना, तो हाँ कोई दिक्कत नहीं है वैसे तो, मतलब हाँ वो बच्चे दे सकते हैं क्योंकि तुम्हारे स्कूल एक्चुअली में रेगुलर ही होता है, तुम लोग जाते तो हो ही ना, तो हाँ कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट हाँ फिर भी ये चीज़ गलत है, तो इस चीज़ का ये लीगल नहीं है, पता है ना तुम्हें, एंड I don't know ये लीगल है इलीगल है, इसकी मुझे एक्चुअल में कंप्लीट नॉलेज नहीं है, पर मैं चेक करके इसके ऊपर एक अलग से चाहे वीडियो बना दूंगा, अगर तुम इसके बारे में पूछना है तो पूछ लेना, क्योंकि अभी मैं थोड़े दिन पहले न्यूज़ पढ़ रहा था, I think government अब डबल डबल चेक करेगी कोई नॉन कोई ऐसा तो नहीं है बच्चे एडमिशन करा के घर बैठ जाते हैं। हाँ एक्चुअली मैंने कहीं न्यूज़ पढ़ी है। चलो ठीक है, तो इस वीडियो के अंदर मेरी मेन बात ये थी कि कौन कौन बच्चे एलिजिबल है NEET एग्जाम के लिए। NEET एग्जाम की प्रिपरेशन मैं ऑलरेडी करा रहा हूँ, फ्री बैच में यूट्यूब पे ऑलरेडी स्टार्ट कर चुका हूँ। From ninth of June I am also starting one more thing, एक इंपॉर्टेंट चीज तुम्हारे लिए। क्या मैं कोटा की जो रिफाइंड कोटा की जो तुम्हें पता है जो फेमस फेमस कोचिंग है, उनकी तीन कोचिंग से तुम्हारी जो टॉप है वहां पे, उन तीन कोचिंग्स का मटेरियल उठा के मिक्स कर, कर चुका हूँ ऑलरेडी, मिक्स हो चुका है, मतलब अच्छे से मैंने बिल्कुल तैयार कर लिया। अब वो मैं तुम्हें सॉल्व कराऊंगा, ठीक है। उसमें प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी, उसमें टॉपिक वाइज क्वेश्चन डले हुए हैं, तो मैं तुम्हें एक एक करके कराऊंगा। नाइन्थ जून से मैं स्टार्ट कर रहा हूँ, ठीक है। चलो let's meet the comment section और।